दोस्तों फिलहाल अगर देखा जाए तो भारत एयरक्राफ्टों के मामले में काफी हद तक आत्मनिर्भर हो चुका है और तेजस मार्क वन और मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट और बड़े मात्रा में ऑर्डर के बाद भारत की तरफ से Tejas mark two medium weight fighter aircraft, AMCA fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्ट और twin engine deck based fighter aircraft का जहां पे डेवलपमेंट किया जा रहा है। तो दोस्तों वहीं पे इन एयरक्राफ्टों को अगर संपूर्ण रूप से स्वदेशी बनाना है तो भारत को अपने खुद के जेट इंजन का आवश्यकता है। दोस्तों फिलहाल देखा जाए तो जेट इंजनों के मामले में भारत अब तक कोई बड़ा अचीवमेंट को हासिल नहीं कर सका है, लेकिन कावेरी इंजनों के डेवलपमेंट के बाद भारत के लिए ये जो अचीवमेंट का रास्ता है ये फिलहाल खुल चुका है। और रिपोर्ट के मुताबिक एक तरफ जहां पे भारत के द्वारा ड्राई कावेरी इंजनों के बेस पे एक इंजन के डेवलपमेंट का काम किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ भारत फॉरेन कंपनियों के साथ मिलकर एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों के लिए भी एक 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों के डेवलपमेंट के प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहता है। पर दोस्तों अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इन दोनों इंजनों के अलावा भी भारत की तरफ से और कई सारे इंजनों के ऊपर काम किया जा रहा है, जिनमें से खास दो ऐसे इंजन है जो कि भारत के भविष्य के काफी हद तक रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकेगा। और दोस्तों इन खास दो इंजनों में सबसे पहला इंजन है इंडियन एरो इंजन स्टार्टअप्स के तरफ से निर्माण किए जाने वाले turbofan engine, जो कि Hindustan Aeronautics Limited को अपने अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल और लॉइटरिंग विंगमैन प्रोग्राम के लिए ऑफर किया गया है। जबकि दूसरा इंजन है DRDO के तरफ से निर्माण किए जाने वाले नेक्स्ट जनरेशन का इंजन और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इसके ट्विन टेस्ट सेल प्रोजेक्ट का शुरुआत हो चुका है। अब दोस्तों India के एरो इंजन स्टार्टअप्स के तरफ से निर्माण किए जाने वाले इस इंजन को अगर देखा जाए तो ये छोटे आकार के turbofan engine है, जिसका डेवलपमेंट का काम हैदराबाद स्थित पेनिनियन India प्राइवेट लिमिटेड के तरफ से किया जा रहा है। और दोस्तों ये कंपनी लंबे समय से एरोस्पेस इंडस्ट्री के प्रोजेक्ट में काम कर रहा है, खास करके इंजनों के डेवलपमेंट और इंजनों के कई सारे कंपोनेंटों को निर्माण करने के प्रोजेक्ट में काम कर रहा है। और दोस्तों कंपनी के तरफ से अपना पहला 4.5 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले turbofan engine के कॉन्सेप्चुअल वैलिडेशन को अब कंप्लीट कर लिया गया है। और दोस्तों अब कंपनी इस 4.5 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों के प्रोटोटाइपों को तैयार करने के तरफ जहां पे आगे बढ़ रहा है, तो वहीं पे इसके बाद और एक इससे भी अधिक थ्रस्ट वाले इंजन मतलब करीबन 8.5 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले टर्बोफैन इंजनों को भी डेवलप करने के तरफ कंपनी अपना कदम को बढ़ा रहा है। अब दोस्तों पेनिनियन कंपनी के तरफ से अपने बयान में यह भी बताया गया है कि जो बड़े आकार का इंजन या फिर कहे तो 8.5 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन है, ये असल में बड़े आकार के सीएटीएस वॉरियर मतलब कॉम्बैट एयर टीमिंग प्रोग्राम के अंतर्गत बनाए जाने वाले unmanned combat aerial vehicle project के लिए है, जो कि फिलहाल Hindustan Aeronautics Limited और new space research and technology के तरफ से बनाया जा रहा है। और दोस्तों कंपनी के सोर्सेस के तरफ से यह भी दावा किया जा रहा है कि इस इंजन का ऑफर Hindustan Aeronautics Limited को ऑलरेडी किया जा चुका है और कंपनी का यह भी दावा है कि सीएटीएस वॉरियर के लिए ये इंजन जरूरतों को पूरा करने में सक्षम होगा।
अब दोस्तों पैन इंडियन कंपनी केवल मात्र अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल या अनमैन एरियल व्हीकल के इंजनों को बनाने तक ही सीमित नहीं रहना चाहता है, बल्कि पैन इंडियन कंपनी के तरफ से कई सारे अलग अलग प्रोजेक्टों के लिए तीन किलो न्यूटन से लेकर बारह किलो न्यूटन थ्रस्ट तक क्षमता वाले टर्बो जेट और टर्बो फैन इंजनों के डेवलपमेंट के ऊपर काम किया जा रहा है ताकि ये अलग अलग जरूरतों को पूरा कर सके। इवन इसके अलावा पैन इंडियन कंपनी के तरफ से एक से लेकर चार मेगावाट के गैस जनरेटरों के भी डेवलपमेंट के ऊपर काम किया जा रहा है ताकि कंपनी मरीन इंजनों के सेक्टर में भी अपने पकड़ को मजबूत बना सके। और दोस्तों इस तरीके के इंजनों के डेवलपमेंट के लिए हाल ही में पैन इंडियन कंपनी के द्वारा गोदरेज एरोस्पेस के साथ भी एक एमओयू के ऊपर हस्ताक्षर किया गया है। और दोस्तों इससे पैन इंडियन कंपनी को काफी अधिक मदद भी मिलेगा क्योंकि Godrej aerospace already gas turbine research establishment के कावेरी ड्राई इंजनों के प्रोटोटाइपों के निर्माण का काम कर रहा है और शायद आने वाले समय में भी गोदरेज एरोस्पेस को ही इन इंजनों को निर्माण करने का अनुमति दिया जाए। मतलब गोदरेज एरोस्पेस के पास ऑलरेडी ऐसे इंजनों के डेवलपमेंट या फिर कहते तो इंजनों के प्रोडक्शन को लेकर क्षमता है जिससे कि पैन इंडियन कंपनी मदद ले सकेगा और अपने खुद के इंजनों के डेवलपमेंट को आसान कर सकेगा। इवन दोस्तों इसके अलावा कई सारे और भी ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनी है जो कि अलग अलग इंजन खास करके क्रूज मिसाइलों के लिए और अन्य तरीके के मिसाइलों के लिए इंजनों का डेवलपमेंट कर रहा है। लेकिन अनमैन एरियल व्हीकल के लिए जो इंजन है ये भारत के लिए अति आवश्यक है क्योंकि कई तरीके के अनमैन एरियल व्हीकलों के प्रोजेक्टों को आगे बढ़ाया जा रहा है और ऐसे सभी प्रोजेक्टों के लिए अलग अलग इंजनों का जरूरत पड़ेगा। और ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनी अगर इंजनों को पहले से ही बना लेता है तो अनमैन एरियल व्हीकलों के प्रोजेक्ट को और आसान किया जा सकेगा। अब दोस्तों दूसरी तरफ अगर DRDO के Gas Turbine Research Establishment के तरफ से बनाए जाने वाले नेक्स्ट जनरेशन इंजनों को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक defence research and development organisation अब इंजनों के खास करके इंडिजीनियस एरो इंजनों के डेवलपमेंट को और मजबूत करने के लिए ट्विन सेल फैसिलिटी का कंस्ट्रक्शन कर रहा है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये जो फैसिलिटी है ये बेंगलोर में Gas Turbine Research Establishment के फैसिलिटी के साथ ही होगा। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि साल 2025 के अंत तक ये जो फैसिलिटी है ये बन के तैयार हो जाएगा और उसके बाद इस फैसिलिटी में फ्यूचर फाइटर एयरक्राफ्ट और मिलिट्री एयरक्राफ्टों के लिए बनाए जाने वाले cutting edge aero gas turbine इंजनों के टेस्टिंग और रिफाइनिंग के काम को अंजाम दिया जा सकेगा। अब दोस्तों ये जो ट्विन टेस्ट सेल है इसके नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे टेस्टिंग के लिए दो अलग अलग सेपरेट सेल होगा। और दोस्तों ये जो सेल है असल में 130 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट वाले इंजनों को आसानी से हैंडल कर सकेगा और शायद भविष्य में इस फैसिलिटी को और भी अपग्रेड किया जाए ताकि इससे भी ताकतवर इंजनों को आसानी से ये फैसिलिटेट कर सके। और दोस्तों DRDO के द्वारा इस तरीके के फैसिलिटी को इसलिए बनाया जा रहा है ताकि भविष्य के इंजनों के डेवलपमेंट प्रोसेस को आसान किया जा सके और 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले जिस इंजन के प्रोजेक्ट के ऊपर भारत काम करना चाहता है उस इंजन के डेरिवेटिव वेरिएंटों को भी आसानी से बनाया जा सके।
और दोस्तों ये जो ट्विन टेस्ट सेल है इसके सबसे महत्वपूर्ण फीचर है इसके वर्सेलिटी। रिपोर्ट के मुताबिक इसका जो फर्स्ट सेल है उसे इस तरीके से डिजाइन किया जा रहा है कि ये एक्सोमेट्रिक नोजल वाले इंजनों के टेस्ट को अंजाम दे सके, जो कि इंजनों के कॉमन कॉन्फ़िगरेशन होता है। जबकि जो दूसरा सेल है वो असल में इस तरीके से बनाया जा रहा है कि ये थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल को भी टेस्ट कर सके। अब दोस्तों थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल असल में एडवांस इंजनों में इस्तेमाल होता है, जैसे कि फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट और भारत के सुखोई थर्टी एमकेआई जैसे एयरक्राफ्टों में भी थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल का इस्तेमाल किया गया है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल के साथ एयरक्राफ्टों के जो मैन्यूवरेबिलिटी है वो भी बढ़ जाता है, क्योंकि दोस्तों इस तरीके के इंजनों के साथ जो एयरक्राफ्ट है वो अपने आप को मोड़ने के लिए केवल मात्र अपने विंग्स, अपने रेडर्स और अपने कैनर्स के ऊपर ही निर्भर नहीं होता है, बल्कि जो इंजन के नोजल है वो भी अपने आप में घूम के एयरक्राफ्टों को और आसानी से मोड़ सकता है। अब दोस्तों ऐसे ट्विन टेस्ट सेल के डेवलपमेंट भारत के लिए काफी बड़ा बात इसीलिए भी है क्योंकि भारत अब खुद के इंजनों के डेवलपमेंट के प्रोसेस को आगे बढ़ा रहा है और ऐसे प्रोसेस में ऐसे जो फैसिलिटीज है ये काफी महत्वपूर्ण होता है। और इस तरीके के फैसिलिटी के बिना इंजनों के डेवलपमेंट जहां पे मुश्किल है तो वहीं पे बार बार ऐसे फैसिलिटीज के लिए इंजनों को विदेशों में जाके टेस्ट कराना भी काफी मुश्किल होता है। हालांकि ऐसे फैसिलिटीज के साथ साथ DRDO को मतलब Gas Turbine Research Establishment को एक फ्लाइंग टेस्ट विद एयरक्राफ्टों का भी जरूरत है ताकि इंजनों को बार बार टेस्ट करने के लिए रशिया ले जाना ना पड़े। और दोस्तों ये अगर भारत को मिल जाता है तो इंजनों के डेवलपमेंट के लिए जो टाइम है और जो खर्चा है उसे कम किया जा सकेगा। दोस्तों ऐसे cutting edge twin test cell develop करने के साथ साथ ये भी पता चल रहा है कि भारत अब काफी तेज रफ्तार में अपने खुद के एरो इंजनों के डेवलपमेंट के तरफ आगे बढ़ रहा है और शायद जल्द ही फ्रांस या किसी अन्य देश के साथ 110 से 120 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों को डेवलप करने को लेकर समझौता हो जाए, जबकि दोस्तों 130 किलोन्यूटन थ्रस्ट तक झेलने वाले ऐसे इंजनों के टेस्ट फैसिलिटी के डेवलपमेंट से यह भी पता चल रहा है कि शायद भारत की तरफ से 130 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों का भी डेवलपमेंट किया जाए, जो कि हैवी वेट कैटेगरी के एयरक्राफ्ट और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होगा। दूसरी तरफ दोस्तों आप लोगों को यह भी बता दूं कि छोटे छोटे इंजनों के डेवलपमेंट को भी अंजाम दिया जा रहा है और कावेरी इंजनों के ड्राई वेरिएंटों के सफलता के साथ साथ इसके अब एक वेट सेक्शन का भी डेवलपमेंट किया जा रहा है, मतलब इसके आफ्टर बर्नर सेक्शन का भी डेवलपमेंट हो रहा है, जिससे कि ये जो ड्राई kaveri engine है ये कम से कम 75 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सके। और आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि 75 किलोन्यूटन थ्रस्ट भारत के ना तेजस एयरक्राफ्टों के जरूरतों को पूरा कर सकेगा और ना ही H L F T forty two जैसे एयरक्राफ्टों के जरूरतों को पूरा कर सकेगा। और इस बात का जानकारी DRDO के पास भी है और इसलिए DRDO के तरफ से कावेरी ड्राई इंजनों के कोर को लेके भी मॉडिफिकेशन के काम किया जा रहा है ताकि कम से कम और 10 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट को बढ़ाया जा सके, जिससे कि अगर पचासी किलोन्यूटन तक थ्रस्ट वाले कावेरी 2.0 का डेवलपमेंट हो जाता है तो इससे भारत को और अमेरिका से एफ फोर जीरो फोर जैसे इंजनों को इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा और ये Kaveri 2.0 engine Tejas mark one, mark one A जैसे एयरक्राफ्टों में भी इस्तेमाल हो सकेगा और H L F T forty two जैसे एयरक्राफ्टों में भी इसे इस्तेमाल किया जा सकेगा, जिससे कि H L F T forty two aircraft और किफायती और स्वदेशी हो सकेगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाले जिन इंजनों का डेवलपमेंट AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के लिए किया जा रहा है, कुछ रिपोर्टों के मुताबिक उन इंजनों का इस्तेमाल आने वाले समय में तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के साथ साथ twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों में भी हो सकता है। और दोस्तों अगर ऐसा होता है तो शायद भारत को और आने वाले समय में एफ फोर जीरो फोर इंजनों के साथ एफ फोर वन फोर इंजनों को भी इंपोर्ट करना ना पड़े। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से इंजनों के सेक्टर में ये जो काम किया जा रहा है ये भारत को कितना हद तक आत्मनिर्भर कर सकेगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।